नमस्कार, Mind Your Vote में आपका स्वागत। आज के अंक में, आज के जो अंक की शुरुआत होगी वो दो किस्सों के साथ। पहला किस्सा, 90 के दशक में शेयर मार्केट में एक बड़ा कांड हुआ जिसका नाम था हर्षद मेहता कांड। इस कांड में कई रसूखदार लोगों के नाम आए। उस समय हर्षद मेहता ने खुद को बचाने के लिए आरोप लगाया और वो आरोप था एक करोड़ रुपए की रिश्वतखोरी का, और जिस पर उसने आरोप लगाया वो थे भारत के प्रधानमंत्री। उस समय भारत के प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव थे। हर्षद मेहता ने आरोप लगाया कि उसने प्रधानमंत्री को भी घूस दी है और वो घूस की रकम थी एक करोड़ रुपए। Uttar Pradesh में मुलायम सिंह यादव के नेतृत्व में समाजवादी पार्टी की सरकार थी। सरकार ने एक आदेश जारी किया, वह आदेश था किसानों से बकाया वसूली का। वसूली न देने पर, बकाया न भरने पर किसानों को जेल भेजने का फरमान भी सरकार का था। उसी समय Uttar Pradesh से जुड़ा और उस समय का सबसे बड़ा किसान नेता प्रधानमंत्री से मिलने पहुंचा। प्रधानमंत्री से उनकी मुलाकात हुई और मिलते ही सीधा सवाल था, प्रधानमंत्री जी क्या आपने रुपए लिए थे? प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव ये सवाल सुनकर के सन्न रह गए। एक मिनट सोचने के बाद उन्होंने बोला, चौधरी जी क्या आपको भी ऐसा लगता है? चौधरी जी ने इस सवाल का जवाब नहीं दिया। फिर उन्होंने कहा कि हर्षद मेहता ने पाँच हजार करोड़ रुपए ले लिए, कई नेता भी उसमें शामिल रहे, कई लोगों ने बड़े रकम के घोटाले किए और लेकर के फरार हैं। वहीं इसके उलट Uttar Pradesh में किसानों से वसूली की जा रही है। दो दो सौ रुपए वसूलने के लिए सरकार किसानों को जेल भेज रही है। ये था पहला किस्सा। दूसरा किस्सा, उन्नीस सौ नवासी में केंद्र में वीपी सिंह की सरकार थी। उस समय भारत के पहले मुस्लिम गृह मंत्री बनाए गए मुफ्ती मोहम्मद सईद। मुफ्ती मोहम्मद सईद के गृह मंत्री बनने के कुछ ही महीनों के बाद उनकी तीसरी बेटी रुबैया सईद को अपहृत कर लिया गया। उनका अपहरण हो गया, आतंकियों ने उनका अपहरण किया और उसके बाद मांग रखी पांच आतंकियों को छोड़ने की। सौदा तय हुआ, बदले में पांच आतंकी छोड़े गए और फिर उसके बाद छूटी रुबैया सईद। ये दोनों किस्से इसलिए बताए गए कि आज जिस Lok Sabha seat की बात होगी वो ये दोनों ही लोग यहीं से जुड़े थे। आज के अंक में बात Muzaffarnagar Lok Sabha seat की, जिसका Lok Sabha क्रमांक है तीन। ऊपर जो दो बात दो किस्से थे वो पहला किस्सा इसलिए था कि ये बात महेंद्र टिकैत की हो रही थी, जो Muzaffarnagar में ही जन्मे हुए। फिर इसके बाद यहीं से इन्होंने पूरे इनके राजनीतिक परिदृश्य की शुरुआत हुई थी। यहीं पर इनकी शिक्षा दीक्षा पूरी हुई, पंचायतों से होते हुए और भारत के सबसे बड़े किसान नेता के तौर पर उभरे। वर्तमान समय में इन्हीं के बेटे राकेश टिकैत, जो इस समय के किसान आंदोलन के एक तरह से अगुआ हैं, एक तरीके से उसका मुख्य चेहरा है। इनका एक यहाँ की राजनीति से लेकर के और हर चीज़ पर खासा प्रभाव है। भारतीय किसान यूनियन आज देश के कोने-कोने में फैला हुआ है।
Muzaffarnagar की जो, इसके अलावा मुफ्ती मोहम्मद सईद की बात हुई थी तो मुफ्ती मोहम्मद सईद यहीं से चुनाव जीत करके सांसद हुए थे और फिर केंद्र में गृह मंत्री बने थे, इसलिए उनकी भी यहाँ पर चर्चा की गई। जो Muzaffarnagar है वो उसको चीनी का कटोरा कहा जाता है। यहाँ पर सर्वाधिक गन्ना का उत्पादन होता है, मिलों की संख्या भी यहाँ बहुतायत है, इसलिए यहाँ चीनी बड़ी मात्रा में बनाई जाती है। ओडीओपी की बात की जाए इस क्षेत्र में तो ये कृषि आधारित क्षेत्र है, गन्ना का उत्पादन यहाँ खूब होता है, इसलिए गन्ने के रस से गुड़ बनाने का काम यहाँ पर किया जाता है। और ये जो गुड़ है वो यहाँ का जो उत्पादित गुड़ होता है वो राजस्थान, गुजरात, हरियाणा जैसे राज्यों में भी भेजा जाता है। इस Lok Sabha seat में विधानसभा की पांच सीटें आती हैं, Budhana, Charthawal, Muzaffarnagar, Khatauli और Sardhana. 2017 में जो Uttar Pradesh में विधानसभा के चुनाव हुए तो ये पांचों सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास हैं। Lok Sabha चुनाव की बात की जाए तो साल उन्नीस सौ बावन में जब यहाँ पर पहली बार चुनाव हुआ था तो उस समय यहाँ से तीन सांसद चुने गए थे। फिर उन्नीस सौ सत्तावन और उन्नीस सौ बासठ में सीट पर कांग्रेस पार्टी का कब्जा रहा, तो उन्नीस सौ सड़सठ में इस सीट को कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया जो थी उसने कांग्रेस से छीन लिया और उन्नीस सौ इकहत्तर में भी इस सीट से सीपीआई को जीत मिली। फिर उन्नीस सौ सतहत्तर में ये सीट भारतीय लोकदल के पाले में गया और सईद मुर्तजा यहाँ से चुन करके सांसद हुए थे। उन्नीस सौ अड़सठ जो उन्नीस सौ अस्सी का Lok Sabha चुनाव आया तो उसमें जनता पार्टी सेकुलर के टिकट पर गयूर अली खान यहाँ से सांसद चुने गए, तो वहीं उन्नीस सौ चौरासी में धर्म, धर्मवीर सिंह त्यागी यहाँ से चुनाव लड़ करके संसद पहुंचे थे, कांग्रेस पार्टी के टिकट पर वो चुनाव लड़े थे। उन्नीस सौ नवासी में इस सीट पर मुफ्ती मोहम्मद सईद सांसद हुए थे। मुफ्ती मोहम्मद सईद का किस्सा हम लोग पहले बता चुके हैं। जनता दल के टिकट पर वो चुनाव लड़े थे। जम्मू कश्मीर के अनंतनाग में उनका जन्म हुआ था। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से उन्होंने लॉ की पढ़ाई की और इस क्षेत्र से खासे वाकिफ भी थे। जम्मू कश्-, जम्मू कश्मीर के क्षेत्र में वो बड़े नेताओं में शुमार थे। दो बार जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री रहे थे, बाद में कांग्रेस में रहे, फिर कांग्रेस से जब छूटा बाद में फिर उन्होंने अपनी पीडीपी जो उनकी पार्टी है वो बनाई। उनकी बेटी जो महबूबा मुफ्ती हैं वो भारतीय जनता पार्टी के सहयोग से भी जब पीडीपी की सरकार बनी थी जम्मू कश्मीर में तो वो मुख्यमंत्री थी। उन्नीस सौ इक्यानवे का जो Lok Sabha चुनाव आया तो उसमें नरेश कुमार बालियान यहाँ से सांसद चुने गए, भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर वो चुनाव लड़े थे। पहली बार इस सीट से भारतीय जनता पार्टी को विजय हासिल हुई। उसके बाद फिर उन्नीस सौ छियानवे और उन्नीस सौ अंठानवे में भी भारतीय जनता पार्टी यहाँ से जीती। उन्नीस सौ छियानवे में सोहनवीर सिंह यहाँ से सांसद चुने गए तो अंठानवे में भी वो दूसरी बार यहाँ से सांसद रहे। उसके बाद उन्नीस सौ निन्यानवे में एक बार फिर इस सीट पर कांग्रेस पार्टी की वापसी हुई और सईदू जमा जो थे वो यहाँ से चुनाव जीत करके सांसद हुए। फिर दो हज़ार चार की जब दो हज़ार चार का Lok Sabha का चुनाव आया तो यहाँ से समाजवादी पार्टी को विजय मिली। मुनव्वर हसन यहाँ से चुनाव जीत करके संसद पहुंचे थे। मुनव्वर हसन की बात हम कैराना की Lok Sabha seat में डिटेल में कर चुके हैं और इसके अलावा इन पर एक अलग से एपिसोड बनाने की बात भी हो चुकी है।
साल 2009 में इस सीट पर कादिर राना को विजय मिली। कादिर राना जो है, कादिर राना और उनका परिवार इस क्षेत्र में बड़े राजनीतिक और औद्योगिक परिवार के रूप में जाना जाता है। इनके साथ इनके भाई, इनके बेटे, इनकी बहू, इनकी पत्नी, तमाम लोग अलग अलग दलों से राजनीति में सक्रिय हैं। दो दो हज़ार सत्रह का जब विधानसभा चुनाव आया तो इनके एक ही घर से चार लोगों को अलग अलग जगह से टिकट मिला था। कादिर राना बीएसपी के नेता के तौर पर जाने जाते हैं। मुस्लिम समाज के साथ साथ दलितों में भी उनकी एक अच्छी पकड़ है, जाटों में भी कुछ पकड़ उनकी मानी जाती है और बसपा के बड़े नेता माने जाते हैं, विधान परिषद के सदस्य रहे। फिर जो मरेना की विधानसभा सीट है वहां से ये विधायक भी रहे। फिर उसके बाद 2009 में सांसद हुए, पर 2014 का चुनाव ये हार गए। पूरा परिवार राजनीतिक रूप से सक्रिय है। हालांकि 2013 में इनके ऊपर जो है, जो 2013 में Muzaffarnagar के दंगे हुए थे उसमें इनके और इनके कई सहयोगियों पर इसका आरोप लगा था। 2014 के Lok Sabha चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के डॉक्टर संजीव बालियान यहाँ से उम्मीदवार थे, उनको यहाँ से चुनाव जीतने का मौका मिला। डॉक्टर संजीव बालियान मोदी के लहर में बड़े अंतर से चुनाव जीत करके सांसद हुए थे। फिर 2019 के 19 में भी पार्टी ने उनको टिकट दिया, वर्तमान समय में वहाँ से सांसद हैं। Muzaffarnagar में इनका जन्म हुआ। चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी में ये जो है इन्होंने पशु चिकित्सा विज्ञान में अपनी डॉक्टरेट किया। फिर उसके बाद असिस्टेंट प्रोफेसर हो गए हरियाणा सरकार में, वहाँ पढ़ाई, वहाँ इन्होंने पढ़ाया और साथ ही साथ पशु, जो पशुओं की सेवा भी की। इसके बाद ये चूँकि राजनीति में जो इनका लगाव था वो छात्र जीवन से ही था। छात्र जीवन में भी राजनीति में खूब खूब सक्रिय थे। उसके बाद साल 2013 का जब Muzaffarnagar का दंगा हुआ था तो उसमें इन पर ये भी उसमें आरोपी थे। साल 2014 में Lok Sabha का चुनाव लड़े भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर, बसपा के कादिर राना जैसे दिग्गज बसपाई को हरा कर ये सांसद हुए थे। चार लाख से ज़्यादा वोटों से इनको हराया, उनको हराया था इन्होंने और इसका इनाम भी इनको मिला। जब केंद्र में मोदी के, नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनी तो इनको राज्य मंत्री बनाया गया। उस समय ये राज्य मंत्री रहे। फिर 2019 में भी इन पर पार्टी ने फिर से भरोसा दिखाया, ये दोबारा चुनाव जीतने में कामयाब होगा और वर्तमान समय में राज्य मंत्री हैं। पशुपालन, मत्स्य पालन और डेयरी के मंत्रालय में, मंत्रालय का जिम्मा इनके पास है। अभी हालिया समय में जो Uttar Pradesh में पंचायत के चुनाव हुए थे उसमें एक भाई इनके प्रधान चुने गए थे, जिसके हालांकि बाद में कोरोना के चलते उनका निधन हो गया था। दो भाई इनके कोरोना पीड़ित थे, इसको लेकर के भी अभी मीडिया में इनका नाम चल रहा था। इसके अलावा साल 2019 के Lok Sabha चुनाव में चौधरी अजीत सिंह यहां से आरएलडी के टिकट पर चुनाव लड़े थे। जो दूसरी पार्टियां गठबंधन की थी, सपा, बसपा और कांग्रेस जैसे लोग, सपा बसपा चूंकि गठबंधन में थी और कांग्रेस ने भी इनको समर्थन किया था, इनके खिलाफ कोई उम्मीदवार नहीं उतारा था। बावजूद इसके भी ये चुनाव हार गए थे। बागपत की सीट से सात बार सांसद रहे हैं, उसके बावजूद ये बागपत छोड़ करके यहाँ से चुनाव लड़े थे। अजीत चौधरी अजीत सिंह एक बड़ा नाम रहे हैं भारत की राजनीति में। चौधरी चरण सिंह के बेटे रहे। इनके बेटे जो जयंत चौधरी हैं वो भी राजनीति में सक्रिय हैं। राष्ट्रीय लोकदल इनकी पार्टी है। उन्नीस सौ निन्यानवे में जो राष्ट्रीय लोकदल बनी थी उसके संस्थापक चौधरी अजीत सिंह ही थे।
इसके अलावा संगीत सोम एक बड़ा नाम है इस क्षेत्र की राजनीति में, बेहद महत्वपूर्ण फैक्टर माने जाते हैं, चूँकि इनको हिंदू चेहरे के तौर पर प्रोजेक्ट किया जाता है, हिंदू चेहरे के तौर पर ये देखे जाते हैं। वर्तमान समय में ये Sardhana की विधानसभा सीट से जो 2017 में चुनाव हुआ था उसमें भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर चुनाव जीत करके ये विधायक हैं। हालांकि इसके पहले ये साल 2009 में Muzaffarnagar की लोकसभा सीट से समाजवादी पार्टी के टिकट पर उम्मीदवार थे, पर वो चुनाव वो हार गए थे। इन नेताओं के अलावा इस सीट पर हरेंद्र सिंह मलिक, वीरेंद्र सिंह जैसे, अनुराधा चौधरी, इन नेताओं ने भी यहाँ पर चुनाव में भाग लिया था। चुनाव में किसी न किसी दल से चुनाव लड़े थे और ये एक चूँकि जो जातीय आधार पर ये सब इन सब नेताओं का भी कुछ ना कुछ वहाँ प्रभाव रहता है। चुनावी यहाँ पर समीकरण की बात की जाए तो करीब सोलह लाख पचासी हज़ार नौ सौ चौरानवे मतदाताओं की संख्या है यहाँ पर, जिसमें नौ लाख बारह हज़ार सात सौ पैंतालीस पुरुष मतदाता हैं तो सात लाख बहत्तर हज़ार सात सौ तैंतीस महिला मतदाताओं की संख्या है। जातिगत आधार पर देखा जाए तो यहाँ बयालीस फीसदी जो वोटर हैं वो सामान्य श्रेणी में आते हैं, बीस फीसदी वोटर जो है वो मुस्लिम जाति से संबंध रखते हैं। जाट जो वोटर हैं उनकी संख्या करीब बारह फीसदी है। एससी और एसटी जो वोटर्स हैं वो अट्ठारह फीसदी हैं और आठ फीसदी जो है वो अन्य जाति के वोटर्स यहाँ पर हैं। Uttar Pradesh के जाटलैंड के तौर पर Muzaffarnagar को जाना जाता है। Muzaffarnagar में जाटों का एक अच्छा खासा प्रभाव है एक, और इस सीट पर जो चुनावी गणित है वो मुस्लिम और जाट मिलकर के तय करते हैं। उन्हीं के वोटों से ये तय होता है कि किस प्रत्याशी के खाते में जीत आएगी। Muzaffarnagar को, Muzaffarnagar के ऊपर जो है वो दंगे का भी एक दाग है। बावजूद इसके, चूँकि उस दंगे में वो 2013 अगस्त 2013 में दंगा हुआ था जिसमें करीब 60 से ज़्यादा लोग मारे गए थे, सैकड़ों लोगों को अपना घर छोड़ना पड़ा था, 6000 से ज़्यादा उस संबंध में मुकदमे हुए थे और करीब करीब 1480 1500 के आसपास लोगों, लोग उसमें आरोपी बने थे। मुकदमा अभी भी चल ही रहा है। Muzaffarnagar के इतने बड़े दंगे के बावजूद भी जो वहाँ के स्थानीय मुद्दे रहे हैं और जो हालांकि अब चीनी उद्योग पर भी, वहाँ मिलों पर भी तमाम बहुत उसका गहरा असर पड़ चुका है इस राजनीति का, इन सब के बावजूद भी मुद्दे पर हमेशा यहाँ का जो जाति समीकरण है वो भारी रहा है और जाति समीकरण ही यहाँ पर ये तय करता है कि कौन यहाँ का सांसद होगा। बहरहाल ये Muzaffarnagar Lok Sabha सीट की बात थी, यहाँ के प्रभावी नेताओं की बात हुई। इसके अलावा हम Uttar Pradesh की 80 Lok Sabha सीटों के बारे में आपको एक एक करके बता रहे हैं। आप हमारे चैनल पर जा करके और जो भी Lok Sabha सीटें हैं उसको देख सकते हैं, जितनी हम कर चुके हैं। पूर्वी Uttar Pradesh की सारी सीटें हम कर चुके हैं, पश्चिमी Uttar Pradesh की कुछ सीटें कर चुके हैं, उसके बारे में आप वहाँ चैनल पर जा करके अपनी संबंधित सीट को खोज सकते हैं। इसके अलावा अन्य चीज़ों के, अन्य जो Lok Sabha सीट हैं उनके बारे में जानने के लिए हमारे साथ बने रहिए। हमें फेसबुक पर और फेसबुक पर लाइक करिए और यूट्यूब पे हमें सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।